हेलो दोस्तों टेंथ क्लास की बोर्ड एक्सप्रेस में आपका स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे टेंथ क्लास का बायो का लेशन हरीडिटी एंड इवोलुशन important chapter है आसान chapter है और ये plus one two तक भी आता रहेगा अगर आप medical science लेते हैं तो हरीडिटी एंड इवोलुशन सबसे पहले इन दो terms का मतलब ही जान लेते हैं क्या होता है हरीडिटी मिन्स आपने देखा होगा आपकी शकल है, shape of nose है, या color of eyes है ये बहुत सी चीजें आपके पेरेंट से मिलती हैं और ऐसा बहुत सारे organisms के साथ होता है, लगबग सब के साथ होता है इसी चीज का scientific name है heredity, that is transmission of characters from parents to offsprings offsprings means संतान जो उनके बच्चे हैं, तो parents से offsprings में characters का, गुनों का, या traits का कोई भी को इसका उसका चले जाना, transmit हो जाना क्या कहलाता है, heredity कहलाता है और जब ये गुन जाते हैं, जैसे parents, आपके parents से आप मिलते जुलते होंगे लेकिन आप exact same नहीं हो सकते, कुछ ना कुछ अलग जरूर मिलेगा, कुछ differences आएंगे ये जो differences हैं, इनका नाम है variation, के young ones जो हैं, किसी भी parents के उनके अंदर कुछ characters में difference मिलेगा, या जो species के young ones हैं, उनमें भी difference होता है इस difference को हम क्या कहते हैं, variation कहते हैं देखो, दो तरह का reproduction होता है, इससे पहले वाले chapter में आपने पढ़ लिया होगा एक होता है asexual reproduction और एक होता है sexual reproduction अब ये जो उस corner पे आप diagram देख रहे हो, बहुत सारी books में ये diagram 99% books में नहीं दे रखा, जबकि NCRT में पूरा एक page, first page आपका इसी बात के उपर दिया हुआ है, no doubt very important questions यहां से derive होंगे तो दू type का reproduction आपने पढ़ा, sexual and asexual reproduction इसमें यही दर्शाने की कोशिश की है, कि किस type के reproduction में variation जदा आएंगे जैसे इस organism को आप दियान से देखो, ये जो diagram हमने बनाया है ये और ये बिल्कुल सेम नहीं है, जैसे ही इसकी अगली पीड ही आई, अगली generation आई तो देखो यहां पर ये थोड़ा सा variation आ गया है इसमें इससे दो ओफ स्प्रिंग बने हैं, इस दूसरे में भी देखो थोड़ा change यहां आया है ये जो थोड़ा change है, जब इनके ओफ स्प्रिंग आई, इनकी अगली generation आई तो देखो ये थोड़ा change यहां से यहां आए, तो थोड़ा सा change था और अगली पीड ही आएगी, generation आएगी तो ये change और बढ़ गया, देखो यहां पर ये बढ़ गया इससे ये दो बने तो यहां पर ये और बढ़ गया अब इसी तरह इसमें भी ये variation है, ये variation है इसके अलावा ऐसा भी हो सकता है कि एदे को जो इनकी मेन बोडी थी कोई और ज्यादा चेंज भी आ सकता है यह जो चेंज आ रहा है इसी का नाम तो विरियेशन है यह जो चेंज आता है और जब ये changes आते जाते हैं लगातार तो पुराने टाइप के organism से हजारों सालों में लाखों सालों में variation आकर एक ऐसा organism बन जाता है जो ये पहले वाले से बहुत ज़्यादा अलग होता है इस चीज़ का नाम होता है evolution ये जो दो terms थी इनका meaning मैं या समझा रहा था आपको evolution क्या है कि simple ones से धीरे धीरे variation आके complex organisms बन जाते हैं जिसको का जाता है evolution तो यहाँ पर जो diagram है ये variation के लिए दिखाया हुआ है कि variation reproduction के दौरण कैसे आते हैं reproduction दो टाइप का आपने पड़ा asexual और sexual याद रहे asexual में बहुत less variations आते हैं बहुत कम variation आएंगे जैसे आप plants को देख लो तो plants में बहुत कम variation आते हैं जैसे example आपके यहाँ दिया आप और कोई भी ले सकते हो जैसे sugar cane है तो sugar cane है जब आप इसको उगाओगे तो नए बनेंगे तो वो लगबग सेम होंगे जो उनके parents हैं वैसे यानिके जो उनकी पहले वाली PD है यानिके बहुत कम variation minor variations आते हैं किस में asexual reproduction में जबकि sexual reproduction में क्योंकि genes काम करते हैं जैसे human beings हैं तो इन में क्या होता human beings में 23 pairs हैं chromosome के chromosome क्या है जो भी कोई cell है जो आप पहले से पढ़ते हैं इस cell के अंदर क्या है nucleus होता है इस nucleus के अंदर thread-like structures होते हैं ये जो thread-like structures है इनको का जाता है chromosomes और chromosomes के उपर पाय जाते हैं genes and genes are the unit of heredity ये जो genes हैं genes होते हैं they are unit of heredity यही तो characters को transfer करते हैं genes तो 23 pairs पाय जाते हैं human beings के अंदर तो sexual reproduction में क्या होगा genes की involvement है और काफी complex processes चलते रहते हैं जिसकी वज़े से इस में variation बहुत ज़्यादा आएंगे variation ज़्यादा होंगे more होंगे अब NCRT exercise में भी और board exams में भी ये question बहुत बार पूछा गया कि Asexual reproduction में less variation है चलो कम है लेकिन variation तो है ऐसा क्यों है इसका क्या कारण है तो आप से पूछा जाएगा why the variation take place in Asexual reproduction तो आप बताएंगे कि DNA replication के दोरान जब DNA replicate कर रहा होता है तो इसमें कमी आजाती है error occurs replication means copy DNA क्या करता है DNA जो है डी ओक्सी राइबोज नूकलिक एसिड ये पाए जाते है यही तो unit of variety ये genes वगरा के अंदर यही आगे carry करते है आगे थोड़ा चा DNA के बारे हम पढ़ेंगे इसी chapter में तो DNA क्या करता है replicate करता है जिसे cell divide होती है ये सारे काम होते है एक cell से दो चार आठ दस जो डिवाइड होके बनती हैं तो DNA replicate मिंस उसकी photocopy बनती है एक DNA है दो कोपी बनेंगी दो cell में चली जाएंगी एंड सोन इस तरह से बहुत सारी कोपी चलती रहती है तो photocopy और ही तो photocopy की machine खराब भी तो हो सकती है एक आदी कोपी धुंदली भी तो आ सकती है उसमें थोड़ा बहुत फरक भी तो आ सकता है वही बात यहां होती है कि जब DNA replicate कर रहा होता है तो उसमें थोड़ी बहुत errors आ जाती है जिसकी और जैसे variation आते हैं लेकिन फिर भी यह बात हम याद रखेंगे कि A sexual reproduction में बहुत कम variation है जबकि sexual reproduction में variation ज्यादा है एक question यहीं पर पूछा हुआ है NCRT exercise में भी है कि कोई species A है उसमें 10% variation है next generation में एक species B है उसमें 60% variation है याने के characters में difference है अलग है उनके characters तो पूछा कि इन में से कौन सा organism पुराना रहा होगा याने कि किसकी age इसमें से ज्यादा रही होगी तो no doubt 10% इसका मतलब इसमें तो बहुत कम variation आये हैं तो यह तो ताजा ताजा बात है नई नवेली बात है यह 60% means पहले 10% आये होंगे फिर 20, 30 और लगातार generation चलती रही होंगी तब जाके 60% variation आये होंगे जैसे यहां से देखो यह small change है और यह तो यहां से यह तो काफी time लगा होगा तब यह variation पहुँचे हैं तो इसमें 60% variation है तो इसी की age क्या है ज्यादा मिलेगी यह ज्यादा पुराना मिलेगा Heredity के बारे में जो main experiment है वो Mendel के किये हुए है Gregor John Mendel इसको जो Mendel है इसलिए Mendelian science भी कई बार का देता है और इसको father of genetics भी कहा जाता है यह आप जरूर याद रखेंगे important है one marks में पूछ सकते हैं who is known as father of genetics तो कौन है वो Mendel है हाँ आप से genetics भी पूछ सकते है what is genetics तो आप बताएंगे genetics क्या है यह bio की एक branch है biology की जो हमें किस के बारे में study करवाती है heredity and variation the branch of biology which deals with the study of heredity and variations is called genetics तो evolution कैसे होता है देखो यह details है आदे chapter में हम heredity के बारे में पढ़ने वाले हैं और बचे हुए आप में हम evolution के बारे में पढ़ेंगे variation तो पकी बात है चलेंगी वरना तो evolution हो गई नहीं जब change होंगे organism तो भी तो बात बनेगी जैसे के एक example यहाँ पे लिया bacteria का अगर bacteria सारे एक जैसे हो जाएं कोई variation ना हो तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी क्योंकि इससे तो जो survival है life का वही खत्रे में पढ़ जाएगा आस्तितों ही खत्रे में पढ़ जाएगा प्रसंचिन लग जाएगा तो bacteria मान लिया bacteria है आर्थ के उपर यह bacteria है आर्थ के उपर है यह आर्थ है तो क्या होगा यह तो सारे खत्म हो जाएगे यह एक species खत्म होगा और ऐसे खत्म होने लगे तो फिर तो दिरे दिरे सारे ही हो जाएगे तो होगा क्या जैसे ही ऐसी conditions बगएर आएगी तो कुछ तो इसमें से खत्म हो जाएगे लेकिन बहुत कम संख्या में कम होंगे लेकिन वो सरवायू कर जाएंगे इट मेंस एनवायरमेंटल फेक्टर को उसने सरवायू कर दिया हरा दिया तो अब आगे ये जो बचे हुए हैं इनकी जो जनरेशन आएगी वो सारी कैसी आएगी जो सरवायू कर सकती है कर सकती है तो ये variation का कमाल हुआ, अगर ये सारे एक जैसे होते हैं, तो खतम हो जाते हैं, या जैसे इसके उपर कोई steroids पढ़ जाए, कोमेट पढ़ जाए, कोई दुरगट ना हो जाए, कोई आकाश ये appendix से टकरा जाए, और इन में से कोई survive ना कर पाए, ना कर पाए, तो फिर वही बात है, इसलिए variation जरूरी है, variation is must, जब variation आएगी, changes आएंगे, तब ये अच्छी तरह survive कर पाएंगे, आगे चल पाएंगे, जेनेटिक्स के बारे में, या हेरेडिटी के बारे में, मेंडल ने हमें बताया, इसको father of genetics भी बोलते हैं, ये Austria, एक country है, Australia, औस्ट्रेलिया नहीं बोल और experiment करने के लिए नहीं उन्हें क्या किया, विशेश प्लांट चुना, जिसका नाम है sweet pea, मतर जो है, याने के जिसका scientific name है, मैं यहां लिख रहा हूँ, पाईसम स्टाइवम, तो इनको भी वैसे बहुत ज़्यादा तो हालापने कामियाब बनाए, ये वेचारे टीचर वग बनके वहीं आए और इन्होंने पी को, पी प्लांट, इसका scientific name क्या है, पाईसम स्टाइवम, जो मतर के पोदे हैं, उनको लिया और उनके उपर experiment करना शुरू किया, हलांकि दूसरे scientist वगएरा ने भी ये थोड़ा बहुत काम कर रखा था, लेकिन इन्होंने बिलकुल pure breed ले पी, पीज की, मटर की और उनके उपर experiment किया, कई बार ये भी आप से पूछा जाता है कि वाई ही selected पी प्लांट, इनको क्यों लिया, तो इसके पीछे जाईर से रिजने बिलकुल आसान से, एक दो बात आप बता सकते हैं कि पी प्लांट को उसने क्यों लिया, इसका कारण है कि इनकी जो लाइफ साइकल है, वो शोर्ट है, कम समय में ये पी प्लांट्स तयार हो जाते हैं, तो जल्दी जल्दी इनको स्टेडी कर सकता है, इसके अलावा इनमें वेरियेशन बहुत जादा है, इसलिए इन्होंने पी प्लांट्स को चुना, जैसे के अलग-अलग फ्ल प्लांट्स में है, तो मेंडल ने चुना पी प्लांट्स को जैनेटिक्स की स्टेडी के लिए, 1865 की बात है, तब तक इन्होंने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किये, 1866, 1866 में इन्होंने पूरी अपनी डिस्कवरी दुनिया के सामने रखी, लेकिन उस समय लोगों ने इसक सलाम भी करती है, इनका जजबा जीत गया, इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, और 1900 तक आते आते, दूसरे तीन साइंटिस्ट और थे, हुगों, डीवरीज, एट सेटरा तीन थे, उन्होंने फिर से एक्सपेरिमेंट किये, और ये पता लगाया कि हम जो और आखिरी में दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, तो इसको लाइक कीजिए, शेर कीजिए, सबस्क्राइब कीजिए, अपने जूनियर, सीनियर, जिनके भी एक काम आ सकता है, उन तक पहुंचाईए, बहुत से स्टूडेंट्स, कॉमेंट्स में सिलेबस के बारे में पूछते हैं, तो डॉन्ट फियर, मैं हूँ न, दिसंबर तक आपका ये बोर्ड एक्स्प्रेस का सिलेबस पूरा होगा, आप तयारी करते रहिए, लगे रहिए